अकर्ती 6.10 ये आपको अकर्ती दी गई है फिरो कहता किरन ओ-S किरन मेरे पास है O-S रेखा P-O-Q पर खड़ी है P-O-Q पर खड़ी ये किरन मेरे पास P-O-Q पर खड़ी है किरन O-R और O-T करमश हैं एंगल P-O-S और एंगल S-O-Q के सम्धिभाजक हैं आपके पास किरन है O-R O-C-R जो किरन है करमश है यानि कि ये किरन इस एंगल के साथ जाएगी और ये किरन इस वाले इंगल से जाएगी इसका मतलब होता है करमश है O-R O-C-R किरन है P-O-S को सम्धिभाजक करती है ये देखा इन दोनों एंगलों के बीच में से जा रही है या यह दोने अंगल मेरे हो जाएंगे, ब्राबर, इसी तरह है, O से T, O से T, एंगल S O Q, एंगल S O Q, यहनकि जो यह वली रेखा है, किरन है, यह इस पूरे अंगल को बीच में से काट रही है, तो यह दोने अंगल मेरे ब्राबर हो जाएंगे, यह दोने अंगल मेरे हो जाएंगे यह हो जाएगा मेरे पास X बटे में 2 और यह मेरे हो जाएगा X बटे में 2 आपने मान निकालना है एंगल ROT का ROT का मान निकालना है यह यह वला एंगल आपने निकालना है तो दोस्तों ये दोनों बराबर हैं, ये दोनों बराबर हैं, अगर मैं इसको y लेलू, तो ये भी मेरा हो जाएगा y तो angle rot का जो मेरा पस माना जाएगा, angle rot, x बटे में दो और जमा में मेरा पस y हो जाएगा, हमें इस का मान निकालना है तो हम लगा देंगे रेखिक य वह एंगल, por जमा एंगल, ros जमा एंगल, sot जमा एंगल, toq मेरा पस जाएगा, 180 डिग्री, रेखिक यूगलम से, तो ये मेरा पस है, x बटे में दो, जमा x बटे में दो, ये मेरा पस है y, ये मेरा पस है plus y, ये मेरा पस जाएगा, 180 डिग्री, आपको value निकानी है, x बटे में दो, जमा y, x बटे में दो, जमा y, तो में इनको लिख सकता हूँ, अगर मैं यहां लगा दू, ब तो एक्स बटे में दो जमा एक्स बटे में दो मेरे पसे लेगा है दो उना में एक्स बटे में दो यह मैं लगा देता हूँ प्लेस वाई और वाई और वाई मेरी ऊजाएगे टू य ब्राबर पर बचाएगा 182 व्यक्ष डिकर अब 25 मैं लेता हूं कॉमें द्हों से दोओ कॉमिल लेएं अंदर मेरी रच गर एक वैलु मेरे पस प्राइगा 118 दिए वाली वैलु मेरे पस किसके अबराबर है एंगल आरौटी के बराबर है तो मैं प्राइग सकता हूं दो गुनामे Anglo ARO T बराबर हो जाएगा 180 दिए तो एंगल ROT मेरे पस होoughtएला 180 ये गुणामी तरह को जाएगा भावूरी तो मेरे बचाएगा 90 डिग्री तो दोस्ते यही आप को जाएगा उत्तर